हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Patanjali aloevera juice के बारे में। तो इसे किन किन उपयोगों में लाया जाता है, how to use doses यानी इसकी सेवन विधि के बारे में, क्योंकि गलत तरीके से लेने से इसका कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, और इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में और इसके पैक साइज और प्राइस के बारे में। तो welcome back my channel the Neel health, मैं हूं आपका दोस्त नितिन। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके यूजेज यानी उपयोगों के बारे में। अगर आपकी बॉडी में नरिशमेंट यानी पोषण की कमी है तो उसको पूरी करता है, क्योंकि इसमें फाइबर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए ये वज़न घटाने के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। साथ ही हाइपरटेंशन यानी हाई बीपी, हाई ट्राइग्लिसराइड तथा हाई कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। ये एक detoxification के रूप में भी कार्य करता है, जिससे कि आपके चेहरे पर ग्लो यानी निखार आता है और बालों को चमकदार बनाता है तथा झड़ते बालों के लिए भी काफ़ी फ़ायदा देखने को मिला है। और इसमें माइक्रोबियल तथा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, जिससे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन तथा शरीर की कमजोरी को दूर कर खून की पूर्ति करता है, क्योंकि ये रेड ब्लड सेल्स को इंक्रीज़ करता है। और जो लोग डायबिटीज़ यानी शुगर से ग्रसित हैं उन लोगों के लिए तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। बात करते हैं इसके how to use doses के बारे में। तो वयस्क के लिए 20 से 25 एम एल सुबह खाली पेट, 20 से 25 एम एल गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं, जो कि वज़न घटाने के साथ साथ और भी काफ़ी समस्याओं को कंट्रोल करेगा। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर आप इसे निश्चित डोज में लेंगे तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक यानी हर्बल प्रोडक्ट है तथा इसे लॉन्ग टाइम तक यूज कर सकते हैं। मगर कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि पेट में ऐंठन या लूज मोशन या वॉमिटिंग टाइप से, तो इसे लेना रोक दें तथा अपने चिकित्सक से कंसल्ट करें। और इसे बच्चों की पहुंच से दूर रखें तथा ठंडी और सूखी जगह पर रखें। भाई बात अगर ब्रेस्ट फीडिंग महिला या प्रेग्नेंट महिला की करें तो ये लोग अपने चिकित्सक से कंसल्ट करके ही लें, क्योंकि प्रेगनेंसी पीरियड में कोई भी अननेसेसरी टैबलेट या मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। अब बात करते हैं इसके पैक साइज और प्राइस के बारे में। तो ये एक सौ सतासी रुपये के समथिंग आपको मिल जाएगी, जो कि हंड्रेड एम एल में है। फ्रेंड्स, मैं इसके एग्जैक्ट प्राइस नहीं बता सकता क्योंकि प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं तथा ये अधिकांश मेडिकल स्टोर पर, आयुर्वेदिक स्टोर पर उपलब्ध है। अगर किसी कारणवश आपको नहीं भी मिलती है तो आप इसे ऑनलाइन नेटमेड वन एम जी या किसी अदर ऑनलाइन साइट से परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो थी patanjali के aloevera juice की संपूर्ण जानकारी। मेरे द्वारा दी हुई जानकारी अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नए हैं तो, और बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे कि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के नोटिफिकेशन समय समय पर पहुंचते रहेंगे। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।